भाई जी प्रणाम, भाभी प्रणाम। और ये भाभी जी है यहाँ पे काम कर रहे हैं। हाँ, और ये हमारे गांव के कुछ यहाँ पे बैठे हुए हैं। बड़ा प्रणाम। तो दोस्तों गाड़ी को हम यहाँ पे ले के आ चुके हैं और सामने ही हमारा मार्केट है, यहाँ से दिखा रहा हूँ मैं आपको। और यहाँ पे दादी जी हमारी, और ये देखिए आप, और भी यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं। और चलिए चलते हैं, अभी हम सामने गांव की तरफ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ से ये जो रोड आप देख रहे हैं, यहाँ से नीचे हमारे गांव के लिए जाती है। और यहाँ पे लिखा भी गया है जिला पंचायत क्षेत्र पनियाला पट्टी रौनत नमोली आगमन पर आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। और यहाँ पे हमारे गांव के कुछ लोग हैं यहाँ पे। और ये देखिए आप, और ये शायद ऋषिकेश जा रहे हो अभी। हाँ, और ये जो बच्चे हैं ये ऋषिकेश पढ़ते हैं, तो ये अभी जो है ऋषिकेश की तरफ जा रहे हैं और मैं गांव की तरफ जा रहा हूँ यहाँ से। तो चलिए चलते हैं आगे। तो फाइनली दोस्तों हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं अपने गांव के नीचे रोड पे। और यहाँ से जो है यहाँ पे मैंने गाड़ी पार्क कर दी है। और यहाँ पे जो है ये हमारे भाई जी हैं और इनकी शॉप है ये यहाँ पे। और ये जो है हमारे गांव के, इनका नाम गोपाल सिंह कलोड़ा जी है। गोपाल सिंह कलोड़ा जी थोड़ा दिखा दीजिए, इतना मत शर्माइए आप। और चलिए अभी गांव की तरफ लेके चलेंगे आपको, और आज हम आपको अपना गांव का नज़ारा दिखाएंगे। और दोस्तों अभी जो है मैं गांव की तरफ जा रहा था और साथ में मेरे दोस्त मिल चुके हैं, बचपन के यार मेरे, और अंकित रावत जी। तो मिस्टर अंकित रावत जी हाय करो यार। जी हाँ।
क्या हाल है दोस्तों?
और ये हमारे बचपन के दोस्त जो कि हम बचपन से, मतलब जब हम पैदा हुए तो उसी टाइम से हम साथ में स्कूल पढ़ रहे हैं। तो आज ये मतलब अपनी सिस्टर को छोड़ने गए थे गाँव में और यहीं पे मिल गए। तो चलिए अच्छा हुआ, मैंने कहा चलिए अभी गांव की तरफ लेके चलेंगे आपको, तो बने रहेंगे इस ब्लॉग के एंड तक। तो ये है हमारे गांव के अभी मिस्टर, यहाँ पे जो है मेरे दोस्त अंकित, तो उनको मैंने बोल दिया, मैंने कहा आप वेट करिए थोड़ा, मैं गांव की तरफ जा रहा हूँ। तो अभी हमारे साथ है गोपाल सिंह कलोड़ा।
कलोड़ा बंधु और हमें कल्ली कुंवर की संतान।
ठीक है।
और क्या कहना चाहते हैं श्रीमान, आप बताइए ज़रा।
किस बारे में?
मतलब आप बोल रहे हैं कि आज मुझे बड़े दिनों बाद गांव की याद आई,
मैं कहा आज गाँव की याद कैसे आई तुझे? यहाँ का रुख कैसे किया तूने आज?
ऐसा होता ना। अब क्या करें श्रीमान, अब हम भी अपनी लाइफ में बिजी हैं, काम में बिजी हैं, अब जॉब भी देखनी पड़ती है, बहुत सारी जिम्मेदारी होती है इंसान की।
हम्म, अच्छा। हम्म,
तो जब टाइम मिल जाता है तो हम गांव की तरफ आ जाते हैं, है कि नहीं है?
हम्म, अच्छा।
ऐसा नहीं है कि हम मतलब गांव से दूर हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं गांव के प्रति मेरा प्यार नहीं है, गांव के प्रति मेरा बहुत प्यार है, लेकिन टाइम के अनुसार जब टाइम मिलता है तो मैं आता हूँ।
बहुत बढ़िया।
और ये भाई जी, भाई जी प्रणाम। और ये हमारे भाई जी हैं, मुँह धुल रहे हैं अभी। और ये है कुछ गांव की लाइफ। मैं आई ब्याली। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारे गांव का नज़ारा और ये नहर है। और यहाँ से देखिए आप क्या खूबसूरत नज़ारा है, साइड साइड से दिखा रहा हूँ मैं आपको एक एक घर। तो ये देखिए, ये है कुछ इस तरीके से। और ये रास्ता भी है बीच से, और यहाँ नहर भी है, और ये रोपाई हो चुकी है यहाँ से। अरे बाट कबड्डी ले, अरे वहाँ तकबड़ी तक जाना को यार। और बड़े दिनों बाद मैं अपने गांव आया हूँ, मतलब 1 साल हो गए, 2 साल, पता नहीं कितने साल हो गए। क्या करूँ, टाइम कम ही मिल पाता है। और हम गांव, ये प्यारा सा गांव हमारा, और यहाँ से चलेंगे हम और यहाँ पे देखते हैं कौन कौन मिलता है हमें। अभी यहाँ से चलेंगे, आराम से चलवा। हाँ, तो इधर से चलेंगे। और ये बीच रास्ते में ये हमारे गांव का पूरे पहाड़ी खेतों का यहाँ पानी हमारे मार्केट से ही आता है, लमगांव से। भाई जी प्रणाम, भाभी प्रणाम। और ये भाभी जी है, यहाँ पे काम कर रहे हैं। हाँ, और ये हमारे गांव के कुछ यहाँ पे बैठे हुए हैं, बड़ा प्रणाम। और ये भाई जी हैं, भाई जी प्रणाम, भाई जी प्रणाम। और मैं ब्याह आई, भाई जी प्रणाम।
मैं मेरी क्या हो रहा है गौरव?
बढ़िया। बस यहाँ पे ये है हमारे गांव का सुंदर सा नज़ारा। आगे चलेंगे अभी और आगे भी आपको नज़ारा हम दिखाएंगे, तो बने रहिए इस ब्लॉग के एंड तक। और ये हमारे भाई जी हैं, भाई जी आपको कुछ बोलना? भाई प्रणाम, भाई प्रणाम।
अरे बोलना क्या, धान की रोपाई शुरू की हम लोगों ने, लेकिन पानी की बड़ी बारिश हो रही है, लेकिन नहर हमारी बार बार टूट रही है, सरकार कोई ध्यान नहीं दे रहे।
अच्छा, आपको कुछ कहना है बताइए।
हमको ये कहना है कि जो नहर पे बना है ये पक्का पुश्ता लग जाए, जहाँ हम ऑटोमेटिक काम हमारी पाइपलाइन पे जो तो पाइप जो है 10,000 का पाइप गरीब आदमी ने पाइप लाया था, उसमें पानी पास कर रहे हैं और बड़ी समस्या है, नदी भी बढ़ रही है, लेकिन यहाँ जो है तो सरकार उस पुस्तक को भी नहीं लगा रहे।
अच्छा, तो आपका कहना ये है कि सरकार काम नहीं किया इस नहर पे।
अरे नहीं करते सरकार काम कहाँ कर रहे हैं, वहाँ नहर पड़ी हुई है, नीचे की नहर हमारी बंजर पड़ी है, ऊपर की नहर में बड़ा स्लीप है, बड़ा परेशानी है हम लोगों को।
ये इस नहर में तो पानी आ गया, ये वाला, ये पानी का।
ये वाला पानी तो ऑटोमेटिक हमारे प्लास्टिक की पाइप डाल रखे वहाँ नदी में, पक्की नहर नहीं है, सरकारी कोई देखभाल नहीं है, कोई चौकीदार नहीं, कोई बेलदार नहीं है।
अच्छा, मतलब पक्की नहीं है। अच्छा भाई प्रणाम। और ये भाभी जी हमारी।
ये खबर वही दे दे तो बैठ जुलाऊंगा
अच्छा <laughs> तो मतलब तो ऐसा है, ये देखिए आप, पहाड़ी लोग काफ़ी मेहनत करते हैं पहाड़ों में।
जुलाऊंगा जहाँ खड़े हो
चलिए आगे की तरफ आपको लेके चलेंगे हम।
बगीचे सारे हमारे ध्वस्त हो चुके हैं यहाँ, इस रोडों से सारे क्षति हो रखी है, हमको कोई फसल का पैसा कुछ नहीं मिला मुआवजा।
अच्छा अच्छा, तो मतलब मुआवजा सरकार की तरफ से मिला नहीं है, तो भाई जी का कहना है।
5 साल हो गए हमारे खेतों में पत्थर आ रखे हैं, ठेकेदार ने सारा बजट खा चुका है, लेकिन हमको 1 रुपया नहीं मिला फसल का।
अच्छा, तो मतलब अच्छा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहाड़ी लोगों की क्या क्या समस्या है।
5 साल से जो है हम परेशान हैं।
सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए कि पलायन का मुख्य मुद्दा यही है कि
नहरों को पक्की बननी चाहिए, हमारी सरकारी होनी चाहिए नहर हमारी, इसमें बेलदार होना चाहिए।
अगर ये काम अगर ऐसा हो रहा है तो ये बहुत ही गलत है, सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। भाई जी प्रणाम।
ना भाई जी, क्या हाल है भाई जी?
ठीक हो भाई जी?
बढ़िया है भाई जी।
बढ़िया। आजकल घर में हो?
अरे।
और यहाँ से हम जो अपने गांव की तरफ आपको लेके जा रहे हैं, और ये हमारे गांव की गलियां हैं। और ये यहाँ देखिए आप, प्यारे प्यारे मकान, इधर साइड भी ये देखिए। यहाँ हम अगर कैमरा करें तो ये देखिए क्या सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे घर। और ये देखिए इधर भी है, इधर साइड भी है। और मुझे लग रहा है गांव वाले सभी खेतों में जा रखे काम करने, घर में कमी दिख रहे हैं कोई। चलिए कोई बात नहीं, हमें यहाँ पे ताऊ जी मिल गए हैं, तो अभी ताऊ जी के साथ हम जा रहे हैं घर। और इनके ताऊ जी के घर में अभी देखते हैं। तो दोस्तों अभी जो है हम इसलिए आए थे अपने गांव में क्योंकि हमारी गाय को पता नहीं क्या नज़र लग गई थी किसी की, शायद दूध नहीं दे रही है और लात मार रही है बहुत। तो गांव में एक परंपरा होती है कि कुछ भी अगर नज़र लग जाती है तो उसके बाद जो है नमक लेके आना पड़ता है अपने घर से और मिर्ची लेके आनी पड़ती है। उसके बाद जो है किसी बुज़ुर्ग के पास आना पड़ता है जिनको कि मंत्र करना आता है। और मंत्र करने के बाद कैसे मंत्र करते हैं और क्या करते हैं ये तो मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे ताऊ जी कर रहे हैं कुछ ना कुछ यहाँ पे, ये देखिए आप। और ये विद्या जो है मुझे पता नहीं है, ये बुज़ुर्ग लोगों के पास ही रहती है। ऐसी विद्या जो है पहाड़ों में ही देखने को मिलती है। और ये जो है बुज़ुर्गों के पास then होती है पहले से ही, जो हमारे पूर्वज होते हैं उनके द्वारा ये विद्या जो है किसी को बताई नहीं जाती है। तो इसमें कुछ ऐसे मंत्र किया जा रहा है कि नज़र उतारने के लिए गाय की जो नज़र लगी हुई है वो इससे निकलेगी। और जब ये मतलब नज़र लगती है किसी गाय को तो यहीं पे आते हैं हम। और ये देखिए कुछ ना कुछ यहाँ पे मंत्र हो रहा है नमक के साथ में। तो ये हमारी संस्कृति और परंपरा है जो कि हमें बचा के रखनी चाहिए और काफ़ी अच्छा यहाँ पे लगता है। और ये है यहाँ पे भाई जी, भाई जी प्रणाम, भाई प्रणाम, ठीक है स्वास्थ्य पानी। और मैं आई पर ब्याह आई, हाँ। और ये भी है यहाँ, ये हमारे गांव का नज़ारा है और ये गलियाँ हैं। चलिए अभी चलते हैं हम रोड की तरफ। और यहाँ पे मंदिर भी है बीच में, जय भैरव। और यहाँ पे भाभी जी है। अरे प्रणाम प्रणाम भाई प्रणाम, ठीक है स्वास्थ्य पहाड़ी ब्याह आई मैं, हाँ। और सब बढ़िया, हाँ। तो ये देखिए हम रोड पर पहुँच चुके हैं और यहाँ पे अंकित वेट कर रहा था हमारा, आधा एक घंटे हो गया था। तो आज इसकी भी संडे है तो इसने दुकान ऑफ कर रखी है लमगांव में। और चलिए अभी आगे आपको मिलते हैं।